केंद्र सरकार ने प्याज के निर्यात पर लगाई गई लिमिट खत्म कर दी है। इसका असर प्याज के भाव पर देखने को मिल रहा है। हालांकि इसी दरमियान प्याज की आवक मंडियों में अधिक हो गई है, जिसके चलते भाव में नरमी आई है। यही स्थिति लहसुन की भी बनी हुई है। लहसुन के भाव में भी पिछले एक दो दिन के दौरान गिरावट रही। इसकी भी वजह आवक में बढ़ोतरी होना है। आवक बढ़ने के साथ लेवाली नहीं बढ़ी है। यही कारण है कि दोनों कृषि जिन्सों के भाव में गिरावट दर्ज हुई है। इंदौर की मंडी में प्याज की आवक अच्छी होने के बावजूद लेवाली घटने से भाव भी कमजोर देखने को मिल रहे हैं। वहीं लहसुन में आवक कमजोर होने से भाव मजबूती के साथ बोले जा रहे हैं। लहसुन के भाव अभी अधिकतम सत्ताईस हजार से अट्ठाईस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक चल रहे हैं। इससे पहले प्याज के दाम छियालीस से सैंतालीस रुपये प्रति किलो तक पहुंच गए थे, लेकिन अब इनके भाव में हल्की गिरावट नजर आई है। वही बात करें लहसुन के दामों की तो आज एक किलो लहसुन का अधिकतम दाम 270 से 280 रुपये प्रति किलो तक रहा। इससे पहले इसके दाम 250 से 260 रुपये किलो तक बने हुए थे। व्यापारियों का कहना है कि अक्टूबर से नवंबर तक नई उपज नहीं आने तक प्याज के भाव में और वृद्धि हो सकती है। अभी इसके अधिकतम दाम सैंतालीस रुपये प्रति किलो तक बने हुए हैं। प्याज के भाव में हाल ही में वृद्धि देखी गई है, जो कि मंडियों में सप्लाई कम होने के कारण है। मंडियों में प्याज की सप्लाई ज्यादा होने से इसके दामों में गिरावट आने की भी संभावना है। वहीं दूसरी ओर व्यापारियों का कहना है कि अगर सरकार निर्यात पर रोक लगाती है या बफर स्टॉक से प्याज खुले बाजार में बेचती है तो प्याज के भाव में स्थिरता आ सकती है। वहीं दूसरी ओर अगर नई फसल आने पर कोई बड़ा परिवर्तन नहीं होता है तो लहसुन के भाव में आगे स्थिरता बनी रह सकती है। हालांकि व्यापारियों के मुताबिक नई फसल आने पर लहसुन के भाव में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। इनके भाव में हल्की गिरावट आने की संभावना है। Bureau report, market times TV.